क्या आप भी अपना फ़ोन पब्लिक चार्जिंग पॉइंट पर चार्ज करते हैं? तो आपके लिए ये न्यूज़ हो सकती है बेहद ज़रूरी और असरदार। अगर आप किसी पब्लिक प्लेस पर हैं और आपका फ़ोन डिस्चार्ज है, ऐसे में पब्लिक प्लेस पर मौजूद चार्जिंग सेंटर से अपने फ़ोन को कभी चार्ज ना करें, क्योंकि इससे आपका फ़ोन हैक हो सकता है। इन दिनों एक नई तरह का खतरा आपके बैंक खाते पर मंडरा रहा है। अगर आप किसी पब्लिक प्लेस पर किसी चार्जर से अपने फ़ोन को चार्ज करते हैं तो हो सकता है कि आपका बैंक खाता खाली हो जाए। जी हाँ, हम सही कह रहे हैं। इस साइबर क्राइम को जूस जैकिंग कहा जाता है। यह एक यूएसबी चार्जर से होने वाला साइबर हमला है, जो आपके बैंक खाते को खाली कर सकता है। सरल शब्दों में, यह एक प्रकार का साइबर हमला है जो सार्वजनिक स्थानों जैसे हवाई अड्डों, कैफ़े, बस स्टैंड आदि पर लगाए गए यूएसबी चार्जिंग पोर्ट से आपके फ़ोन में वायरस छोड़ता है। यदि आपकी बैटरी कम हो रही है तो सावधान रहें कि किसी भी चार्जर से अपने फ़ोन को पब्लिक प्लेस पर चार्ज ना करें, क्योंकि ऐसा करने पर आप जूस जैकिंग के शिकार हो सकते हैं। ये कोई नया खतरा नहीं है, लेकिन इसके जाल में अभी भी निर्दोष मोबाइल उपयोगकर्ता फंस जाते हैं। जूस जैकिंग का मामला पहली बार 2011 में सामने आया था। एफबीआई सहित विभिन्न सुरक्षा एजेंसियों ने यूएसबी चार्जर घोटाले या जूस जैकिंग के बारे में एडवाइजरी जारी की है। भारत में भी भारतीय स्टेट बैंक सहित कई बैंकों ने अपने ग्राहकों को जूस जैकिंग के खतरों के बारे में चेतावनी दी है। यूएसबी पोर्ट को अक्सर डेटा ट्रांसफ़र के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अधिकांश फ़ोन पर डेटा ट्रांसफ़र डिफ़ॉल्ट रूप से बंद होता है। यह एक back and forward data transferring system है। आप फ़ोटो, वीडियो या दस्तावेज़ों को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जूस जैकिंग के मामले में डिवाइस का मालिक यह नहीं देख पाता कि यूएसबी पोर्ट किससे कनेक्ट होता है। तो जब फ़ोन चार्जर से प्लग किया जाता है तो छिपा हुआ कोई व्यक्ति दूसरे छोर पर आपके डिवाइस से डेटा ट्रांसफ़र कर सकता है। जूस जैकिंग के सबसे बड़े खतरे। जब कोई डिवाइस सार्वजनिक यूएसबी पोर्ट में प्लग किया जाता है तो हैकर आपके प्लग इन डिवाइस को संक्रमित करने के लिए उस पोर्ट से कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है। इससे आपके मोबाइल डिवाइस का डेटा चोरी हो सकता है। साइबर अपराधी तब कॉलर प्रोग्राम का उपयोग करके आपके डिवाइस में वित्तीय जानकारी या अन्य संवेदनशील जानकारी खोज सकते हैं। साइबर क्रिमिनल्स आपके फ़ोन डेटा को क्लोन करके और इसे अपने डिवाइस में ट्रांसफ़र करने के लिए मेलवेयर ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें जीपीएस खरीदारी, फ़ोटो और कॉल लॉग शामिल हो सकते हैं। हैकर आपके डिवाइस को फ्रीज भी कर सकता है और इससे बहाल करने के लिए फिरौती मांग सकता है।
जूस जैकिंग से खुद को बचाने के टिप्स। पब्लिक प्लेस पर मौजूद चार्जिंग स्टेशनों या पोर्टेबल वॉल चार्जर से बचें। अगर आपको अपना फ़ोन चार्ज करना है तो बिजली के वॉल आउटलेट का इस्तेमाल करें। केवल अपने पर्सनल केबल का उपयोग करें। डिवाइस को चार्ज करने से पहले स्विच ऑफ कर दें, क्योंकि यूएसबी पोर्ट तब डिवाइस में फ्लैश स्टोरेज से कनेक्ट हो सकता है। अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए पावर बैंक या बाहरी बैटरी का इस्तेमाल करें। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Devnagri india news से जुड़ने के लिए धन्यवाद।